हेलो प्यारे बच्चों बच्चों admission का टाइम आने जा रहा है, जेई का एग्जाम खत्म होने जा रहा है और बहुत सारे कॉलेज के लिए आपको ढूंढना पड़ रहा है कौन से बढ़िया कॉलेज हो सकते हैं, कहाँ admission लिया जा सकता है, फीस कैसी रहेगी, कौन से प्राइवेट हैं, कौन से गवर्नमेंट है। तो हमारी तरफ से भी एक कोशिश की जाती है कि आप तक आपको कुछ अच्छे कॉलेज की लिस्ट बताई जाए ताकि आप उन कॉलेज को ढूंढ सको, एक्सप्लोर कर सको और एक अच्छे कॉलेज में आपका admission हो, आपके माँ बाप का नाम रोशन हो, आपकी फैमिली का, और बहुत सारी चीज़ें हैं। एक अच्छा कॉलेज मिलना बहुत बड़ी बात होती है बच्चों, पूरा करियर उसी पे डिपेंड करता है। तो हमने टॉप टेन कॉलेज बच्चों आज engineering college लिए हैं, जिनमें से जिनमें आज मैं आपको क्राइटेरिया ऑफ admission बताऊंगा, cutoff बताऊंगा, रैंकिंग बताऊंगा, entrance examination, fees structure, package और कुछ और अपना एक्सपीरियंस जो मेरा रहा होगा अपने स्टूडेंट से लिए, तो वो सब आपके साथ शेयर करूंगा। ये कॉलेज आप ध्यान रखना IIT और nit के अलावा टॉप टेन कॉलेज हैं। अगर हम टॉप टेन बनाएं तो IIT आ जाएंगे टॉप टेन में, तो nit आ जाएंगे। तो उनके अलावा कुछ ऐसे कॉलेज आपके लिए ढूंढ के लाने थे कि जो आपको पता हो कि भाई ये अच्छे कॉलेज हैं, ठीक है। तो चलिए, पहला कॉलेज है अन्ना यूनिवर्सिटी चेन्नई से, तमिलनाडु स्टेट यूनिवर्सिटी का है ये, स्टेट गवर्नमेंट तमिलनाडु के अंडर में आता है। इसका अपना एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है और इसकी counselling भी इसी के थ्रू होती है बच्चों। और इसकी N I R F rank fourteen है, बहुत अच्छी रैंक है, नाइनटीन सेवेंटी एट में एस्टेब्लिश हुआ था। हाईएस्ट पैकेज भी इसका ठीक है और एवरेज पैकेज भी ठीक ठाक है, ठीक है। मतलब पैकेज बहुत बढ़िया नहीं है, लेकिन ये तगड़ी यूनिवर्सिटी है, ठीक है। इसमें बहुत सारे कोर्स और भी हैं, ये मैंने कम कोर्स लिखे हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे कोर्स हैं। और इसकी ये जो आपके cutoff देख रहे हो, ये cutoff है इस एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। अलग अलग ब्रांच की आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, देख सकते हैं। इसके बाद दूसरे नंबर पे आता है VELLORE INSTITUTE OF TECHNOLOGY। ये एक प्राइवेट कॉलेज है, अच्छी खासी फीस लेंगे आपसे ये। और भाई आ, लेकिन अगर इसके VELLORE जो कैंपस है, इसके दो कैंपस हैं बच्चों, VELLORE और चेन्नई में। अगर आप VELLORE कैंपस में जाते हैं तो वैल्यू फॉर मनी है, और उसके कंप्यूटर साइंस और या आईटी सॉफ्टवेयर पार्ट की कोई ब्रांच से करते हो तो मतलब वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। और मेरे कुछ स्टूडेंट यहाँ से करके गए हुए हैं तो उनके review अच्छे हैं और अच्छे पैकेज पे वो काम कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन आ, मैं प्राइवेट कॉलेज के बारे में हमेशा बताता हूँ, चाहे कोई भी कॉलेज हो, हमेशा ऐसी ब्रांच से करो। प्राइवेट कॉलेज में कंप्यूटर साइंस, आईटी, सॉफ्टवेयर वाले में कोई बुराई नहीं होती, अच्छा कॉलेज अगर प्राइवेट है। लेकिन जैसे सिविल, केमिकल, ये सब ब्रांच हो तो भाई आपको government college ही ढूंढना चाहिए, ठीक है। और हाईएस्ट पैकेज इनका देख लो बच्चों, 44 लाख पर एनम, एवरेज पैकेज ठीक ठाक है। और बाकी सारा डाटा है ये आपके पास। ये इनकी counselling के राउंड है बच्चों, ये C one, C two, C three, C five, ये फिफ्थ राउंड है counselling का, ठीक है। अब देखो JADAVPUR UNIVERSITY, भाई अब तक जितने कॉलेज बताए मैं सबसे फेवरेट कॉलेज है मेरा ये। बहुत पुरानी यूनिवर्सिटी है, नाइनटीन फाइव में बनी थी, नाइनटीन हंड्रेड फाइव में, N I R F rank seventeen है और वेस्ट बंगाल में है, स्टेट गवर्नमेंट है बच्चों, स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आती है। सबसे पहली बात इसकी यूनिक मैं बता दूं आपको, इससे सस्ता कॉलेज शायद इंडिया में नहीं है कोई। इसकी फीस मात्र शायद सात आठ हज़ार रुपये पूरे एक सेशन की, समझ रहे हो। तो ये जिसको मिल जाता है नसीब है, खुल जाते हैं उसके, बढ़िया कॉलेज है। और भाई हाईएस्ट पैकेज इतना है और एवरेज पैकेज भी बहुत अच्छा है। और ये सारे कोर्स मैंने btech वाले लिखे हैं, ऐसे बहुत सारे कोर्स हैं वहाँ, ठीक है।
और इसका entrance W B J E West Bengal joint entrance examination के थ्रू होता है। और कैटेगरी वाइज आपको ये cutoff दिख रही है, आप इन्हें देख सकते हो बच्चों। इसके बाद, इस बढ़िया इस यूनिवर्सिटी के बाद हम आते हैं अमृता स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग। ये एक प्राइवेट कॉलेज है बच्चों, प्राइवेट डीम यूनिवर्सिटी कह सकते हो। इसका अपना एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है और जेईई मेन के स्कोर पे भी लेते हैं ये, और सी सी ए पी, ठीक है। और इसकी N I R F rank twenty है, highest package thirteen lakh point eight four lakh per annum लिखा हुआ है। एवरेज बहुत बढ़िया नहीं है, ठीक है, तो सोच समझ के admission ले सकते हो आप। हाईएस्ट इसको how home state rank ये है cutoff, और आउटसाइड स्टेट cutoff ये है, ठीक है। और इसके इतने कैंपस हैं बच्चों, ये अमृतापुरी, अमरावती, बेंगलुरु, चेन्नई, कोयम्बटूर, कोची, मैसूरू, ठीक है। अब आ जाओ जामिया मिलिया इस्लामिया। बच्चों बहुत ही अच्छा कॉलेज है, दिल्ली में एस्टेब्लिश है ये, स्टेट गवर्नमेंट का कॉलेज है, कम फीस पे अच्छी एजुकेशन मिलती है। N I R F rank twenty eight है इसकी, उन्नीस सौ बीस में बना था, highest package twenty eight lakh per annum और एवरेज पैकेज भी गुड है। रिटर्न एग्जामिनेशन जेईई मेन के थ्रू होता है, लेकिन counselling इनकी अपने चैनल के थ्रू करते हैं ये। इसमें ध्यान रहे थर्टी परसेंट सीट्स जो होती है मुस्लिम माइनॉरिटीज़ के लिए है। कोर्स ये सब है, कोर्स और भी हैं, लेकिन मैं बार बार बता रहा हूँ कि हम अपने btech से रिलेटेड कोर्स बता रहा हूँ। और ये कैटेगरी वाइज इनकी cutoff है बच्चों, आप इसे देख सकते हो। और इसके कोड वगैरह आप इसके ऑफिशियल पेज पे जाके चेक कर सकते हो cutoff क्या है, ठीक है। इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इसके बाद बच्चों THAPAR institute of engineering and technology Patiala Punjab में, ये एक पुराना कॉलेज है काफ़ी, उन्नीस सौ छप्पन में बना था। N I R F rank twenty nine है इसकी और फोर्टी थ्री लाख पर एनम इसका हाईएस्ट पैकेज है और एवरेज पैकेज भी गुड है। और इसमें दो तरीके से admission होता है बच्चों, जेई के थ्रू और क्लास ट्वेल्थ की परसेंटाइल के बेसिस पे, परसेंटेज के बेसिस पे, ठीक है। हालांकि cutoff बहुत हाई रहती है। और जेई का परसेंटाइल मैंने यहाँ लिख दिया आपका ये, और परसेंटाइल के अकॉर्डिंग आप इसमें मार्क्स के अकॉर्डिंग इसमें admission देख सकते हो। और जेईई मेन है ना, आ, कि fifty percent seats JEE main के थ्रू रिजर्व है और fifty percent P C M twelve percent के अकॉर्डिंग रिजर्व है, ठीक है। होम स्टेट के लिए है लेकिन वो, तो इसमें जा सकते हो, फीस ठीक ठाक होगी लेकिन कॉलेज बहुत अच्छा है, बहुत रेप्यूटेड कॉलेज में है ये, ठीक है। अब Birla institute of technology and science, ये अब तक के मेरे दूसरा फेवरेट कॉलेज है। अगर प्राइवेट में अगर मैं कहूँ पूरे इंडिया में सबसे best college कौन सा है तो ये है बिट्स पिलानी। बच्चों इसके और भी कैंपस हैं जैसे पिलानी हैदराबाद, गोवा, मुंबई, दुबई, और की बात नहीं कर सकता। BITS Pilani centre ultimate centre है। यहाँ फीस बहुत ज़्यादा है बच्चों, लेकिन कॉलेज अच्छा है। अगर आप फीस अफोर्ड कर सकते हैं एजुकेशन लोन लेके कुछ भी, तो आप इसमें admission लोगे तो पछताओगे नहीं, ठीक है। इसकी N I R F rank thirty है, हालांकि इसकी रैंक मेरे हिसाब से टॉप टेन में होना चाहिए ये, लेकिन मेरी कहाँ चलती है भाई, हैं। और उन्नीस सौ चौंसठ में कॉलेज बना था, हाईएस्ट पैकेज इसका फोर्टी फाइव लाख पर एनम है, एवरेज पैकेज गुड है। और ये इनके मार्क्स का स्कोर है, इतने स्कोर नंबर होंगे आपके तो इस admission के चांस होते हैं। फिर बता देता हूँ कि ये मार्क्स बिल्कुल जो लिखे हैं ऐसा नहीं कि नहीं के अकॉर्डिंग होगा, आपके अच्छे मार्क्स होंगे, हर बार डाटा बदल जाता है। तो ये एक एवरेज डाटा हमने लिख रखा है जिसके अकॉर्डिंग आप मान सकते हो कि इसमें admission होगा। ये पिलानी का, ये गोवा का, ये हैदराबाद का। दुबई में तो भाई अलग क्राइटेरिया होता होगा। अमेठी यूनिवर्सिटी, ये भी एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। दिल्ली एनसीआर में अगर ठीक ठाक कोई अच्छा कॉलेज है प्राइवेट में तो वो ये आता है। इसकी रैंक बड़ी अच्छी दे रखी है, थर्टी टू, नोएडा में है ये बच्चों। और इसका दो तरीके से admission होता है, JEE-Mains के थ्रू और अमेठी के थ्रू। अमेठी अपना एंट्रेंस लेती है बच्चों, और इसका थर्टी लाख पर एनम है और एवरेज पैकेज बहुत बढ़िया नहीं है। cutoff इसकी ये लिखी हुई है जो अवेलेबल है। इसके बाद बच्चा आता है shiksha o anusandhan भुवनेश्वर उड़ीसा। इसका अपना एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन है और एक जेई के थ्रू admission लेते हैं। और इनकी जो हाईएस्ट पैकेज है वो ठीक ठाक है और एवरेज पैकेज बहुत बढ़िया नहीं है, ठीक है। और इसकी रैंक ये है जेई की रैंक के थ्रू, जिसमें आपको cutoff में admission मिलेगा। इनकी अपनी counselling होती है बच्चों, तो ये देख सकते हैं। इसके बाद तीसरा फेवरेट कॉलेज, इस पूरी लिस्ट में तीन कॉलेज हैं मेरे, एक JADAVPUR UNIVERSITY, दूसरे नंबर पे आया था बिट्स पिलानी, और तीसरे पे ये दिल्ली टेक्निकल टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी, dtu बोलते हैं इसको। दिल्ली में अगर iit के बाद कोई बढ़िया कॉलेज बनता है तो मेरे अकॉर्डिंग तो यही है, और बाकी सब भी बच्चे भी प्रायोरिटी पे इसी को लेते हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट पढ़ भी रहे हैं मेरे इसमें, तो मतलब उनके review, उनके फीडबैक बहुत अच्छे हैं, और जो पढ़ के निकल चुके हैं बहुत अच्छे अच्छे पैकेज पे गए हुए हैं बच्चे, ठीक है। एक बार फेसबुक ने कुछ सात आठ साल पहले रिकॉर्ड तोड़ा था, कुछ बहुत हाईएस्ट पैकेज के बच्चे लिए थे यहाँ से। तो N I R F rank thirty six है, उन्नीस सौ इकतालीस में बना था। और बच्चों हाईएस्ट पैकेज देख लो one point two crore per annum, average very good. और ये सारी cutoff है बच्चों इनसाइड दिल्ली। यहाँ सीट्स बच्चों रिजर्व होती हैं एट्टी फाइव परसेंट दिल्ली के लिए और फिफ्टीन परसेंट आउटसाइड के लिए, ठीक है। जो रूल है स्टेट वाला वही लगता है यहाँ, ये आउटसाइड की सीट्स का डाटा है, ठीक है। तो बच्चों ये मैंने आपको सारी इंफॉर्मेशन दी, ठीक है। और अगली वीडियो में हम कोशिश करेंगे आपको और किसी कॉलेज के बारे में बताएं जो आप बताना पूछना चाहें, ऐसे मेडिकल कॉलेज के बारे में। और पूरी कोशिश करी जा रही है कि बच्चों इसको चैनल को नंबर वन बनाया जाए, इंडिया का नंबर वन चैनल, ताकि आपको सबको इन्फॉर्मेशन मिले। बच्चों हमारा एक मकसद था, जैसे बहुत सारे लोग ऐसे बोलते थे कि हमारे पास गाइडेंस नहीं था, आपने ऐसे बहुत लोग सुने होंगे। तो बच्चों हम आपको गाइडेंस दे रहे हैं जितना हमसे हो पा रहा है। और अगर आपकी फिर भी कोई क्वेरी रह जाती है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, कोई कॉलेज और इसके अलावा आपको पूछना है उसके बारे में कमेंट बॉक्स में लिखिए। और अगर हमसे कोई गलती हो जाती है तो उसको भी बताइए, हम उसे सुधार सकते हैं। और thank you for your support, good luck.